हेलो दोस्तों, इस video में हम जानेंगे erythromycin के बारे में, जानेंगे यह कहाँ कहाँ पे यूज होती है, इसका कितना डोज दिया जाता है, इसके क्या क्या नुकसान होते हैं, ये सब जानकारी हम इस video में जानेंगे, इसीलिए आप video को एंड तक जरूर देखें। erythromycin क्या होती है इसके बारे में जानते हैं। erythromycin एक एंटीबायोटिक मेडिसिन होती है जिसका उपयोग कई सारे बैक्टीरिया से होने वाले इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए किया जाता है। मैक्रोलाइड क्लास होती है एंटीबायोटिक जिससे यह बिलोंग करती है। मैक्रोलाइड क्लास में ही एजिथ्रोमाइसिन, roxithromycin ये सारी एंटीबायोटिक इसी क्लास से बिलोंग करती हैं। इसको तब यूज किया जाता है जब किसी को penicillin से allergy होती है, तो उस कंडीशन में हम इसको ऑप्शन के रूप में यूज करते हैं। erythromycin Schedule H की मेडिसिन है, इसलिए इसको खरीदने के लिए एक वैलिड prescription की आवश्यकता होती है। erythromycin वैसे तो अपने जेनरिक नेम से भी मिल जाती है, लेकिन इसके कुछ पॉपुलर ब्रांड नेम हैं जैसे कि इरिथ्रोसिन या फिर एल्थ्रोसिन, और बच्चों के लिए जो ड्रॉप आते हैं उसमें एल्थ्रोसिन ड्रॉप्स के नाम से ही मिल जाती है। और ये जो ब्रांड नेम्स होते हैं एरिया के अकॉर्डिंग चेंज भी होते रहते हैं। erythromycin का जो Mode of action होता है, यानी ये कैसे काम करती है, अभी सेम एजिथ्रोमाइसिन की तरह काम करती है। जो बैक्टीरिया की सेल में राइबोसोम होता है तो उसमें जो 50S ribosome की पोर्शन होती है वहाँ पे ये अटैच हो जाते हैं। उसके बाद जो बैक्टीरिया की प्रोटीन, प्रोटीन synthesis की प्रोसेस होती है उसको रोकता है, यानी प्रोटीन जो बनती है उसको रोक देता है, प्रोटीन नहीं बन पाती, प्रोटीन नहीं बन पाएगी तो बैक्टीरिया ग्रोथ नहीं कर पाता है और अंत में जाके बैक्टीरिया मर जाता है। इसी तरह इसका जो spectrum होता है वो broad होता है। अगर हम इसको हाई डोज पे देते हैं तो हाई डोज पे बैक्टीरिया को मारता है, अगर हम इसको लो डोज पे रखते हैं तो ये बैक्टीरिया की ग्रोथ को रोक देता है। इसके जो रूट्स रहते हैं, तो अगर इसके ओरल रूट या जो माउथ से दिए जाते हैं उस रूट की बात करें तो उसमें टैबलेट्स आती हैं इसकी और ओरल सस्पेंशंस आते हैं। वहीं टॉपिकल यूज के लिए इसके ऑइंटमेंट्स आते हैं, जेल आता है और टॉपिकल सॉल्यूशन भी आते हैं। और आँख के लिए इसका ऑप्थेल्मिक ऑइंटमेंट आता है जिसका यूज आँख में लगाने के लिए किया जाता है। erythromycin की जो डोजिंग रहती है वो बीमारी के अकॉर्डिंग या डिसीज़ के अकॉर्डिंग दी जाती है, लेकिन हम इसकी जनरल डोजिंग की बात करें तो 250 mg से लेके 500 mg दिन में एक बार, दो बार, तीन बार या चार बार दे सकते हैं। इसका एक दिन में जो मैक्सिमम डोज रहता है वो 4 ग्राम का रहता है। अगर हम इसके जेल की बात करें तो इसका जो जेल होता है जहाँ पे इन्फेक्शन हुआ रहता है उस जगह पर हम इसको दिन में दो बार अप्लाई करते हैं। बच्चों के लिए इसका जो डोज रहता है वो रहता है 30 mg से लेके 50 mg पर केजी पर डे के अकॉर्डिंग। erythromycin की फार्माकोकाइनेटिक्स प्रॉपर्टी को देखें तो इसकी जो बायो अवेलेबिलिटी रहती है 30 से लेके 65% होती है और इसकी प्रोटीन बाइंडिंग 90% होती है और इसका जो मेटाबॉलिज्म है लीवर के द्वारा किया जाता है और इसकी हाफ लाइफ डेढ़ घंटे की होती है और इसका उत्सर्जन बाइल के द्वारा किया जाता है। अब जानते हैं erythromycin के उपयोग के बारे में। तो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस जो होते हैं उसमें इसका उपयोग किया जाता है, जैसे टॉन्सिलाइटिस या फेरेंजाइटिस या निमोनिया, तो इन सब में इसका उपयोग किया जाता है। टॉन्सिलाइटिस जैसे कि जो टॉन्सिल्स हैं इसमें सूजन आ जाती है, ओके, तो इसमें इसका यूज किया जाता है।
और जब फेरिंग्स में स्वेलिंग आती है तो उस कंडीशन में भी या इन्फ्लेमेशन हो जाता है फेरिंग्स में तो उसको बोलते हैं फेरेंजाइटिस, तो वहाँ पर भी हम इसका उपयोग करते हैं। इसके साथ साथ ही निमोनिया में भी उपयोग किया जाता है। कान में होने वाले इन्फेक्शंस में इसका उपयोग करते हैं। और एक बीमारी और होती है डिप्थीरिया, जिसमें फीवर आता है, सोर थ्रोट होता है और जो नेक होती है वहाँ पर स्वेलिंग आ जाती है, तो इस बीमारी को ठीक करने के लिए हम इसका उपयोग करते हैं। erythromycin का उपयोग एसटीडी जैसे कि गोनोरिया, सिफेलिस या फिर क्लेमाइडिया में भी इसका उपयोग किया जाता है। इनके कुछ सिम्टम्स की बात करें एसटीडी के, तो इनमें कॉमनली क्या होता है, जो प्राइवेट पार्ट होता है वहाँ से डिस्चार्ज निकलता है, यहाँ पर दर्द होता है, या फिर यूरिन जब करते हैं तो उस दौरान मेल में दर्द होता है। वूपिंग कफ होता है, वूपिंग कफ में भी इसका उपयोग करते हैं। या फिर इंटेस्टाइन में जो इन्फेक्शन हो जाता है जिसकी वजह से पेट दर्द करता है, तब भी इसका उपयोग किया जाता है। स्किन में होने वाले इन्फेक्शंस या फिर सॉफ्ट टिश्यूज में जो इन्फेक्शंस हो जाती हैं इंजरी की वजह से या किसी और कारणों से, तो उसमें इसका उपयोग करते हैं। और इम्पेटाइगो जो आप इस पिक में देख पा रहे हैं, ये जो पिक्चर लगी हुई है इम्पेटाइगो की, ये वाली, तो यहाँ पर भी इसका उपयोग करते हैं। या फिर जो एक्ने होते हैं तो वहाँ पर भी इसका उपयोग किया जाता है। इस कंडीशन में हम इसका जेल या ऑइंटमेंट यहाँ पर अप्लाई करते हैं और कुछ दिनों के बाद यहाँ पर असर दिखना स्टार्ट हो जाता है और इसको ट्रीट किया जाता है। इसका जो अगला उपयोग है वो है नॉन गोनोकोकल यूरेथ्राइटिस, यानी जो यूरेथ्रा होता है उसमें स्वेलिंग आ जाती है या फिर इन्फ्लामेशन हो जाता है, यहाँ पे इन्फेक्शन हो जाता है। जब यूरेथ्रा में इन्फ्लामेशन होता है तो उस कंडीशन में यहाँ पे जलन होती है और जब हम यूरिनेशन करते हैं, टॉयलेट करते हैं, तो उस दौरान भी जलन होती है, वहाँ पर दर्द भी होता है, तो उस कंडीशन में भी हम इसका उपयोग करते हैं। या फिर आँख में होने वाला जो इन्फेक्शन होता है, जो सुपरफिशियल होता है, जिसकी वजह से आँख लाल हो जाती है, आँख में खुजली होती है, तो उसको ठीक करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है और इसका जो ऑइंटमेंट है वो यहाँ पे अप्लाई किया जाता है। erythromycin वैसे एक सेफ मेडिसिन है, लेकिन इसके कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे कि नोजिया एंड वोमिटिंग, पेट दर्द कर सकता है, या फिर स्किन में रेशेस हो सकते हैं, डायरिया भी हो सकता है। erythromycin कुछ मेडिसिन के साथ में इंटरेक्शन करती है, जैसे कि थियोफाइलिन, साइक्लोस्पोरिन, वॉरफेरिन, डाइजॉक्सिन और भी कई सारी मेडिसिन होती हैं जिनके साथ में इंटरेक्शन करती है। तो अगर हम इसके साथ में इसको देते हैं तो इसका इफेक्ट कम या ज़्यादा हो सकता है, तो हमेशा ध्यान रखा जाता है इसके साथ में नहीं दी जाती है। अगर इसकी वार्निंग या कॉन्ट्राइंडिकेशंस की बात करें तो जिस किसी को भी हाइपर सेंसिटिविटी रहती है erythromycin से या किसी अन्य मैक्रोलाइड से, तो उस कंडीशन में इसको नहीं दिया जाता। तो ये थी जानकारी erythromycin के बारे में। I hope आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई है तो आप video को लाइक और शेयर करें। ऐसी और video देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.